हेलो बच्चों कैसे हो आपका स्वागात रिपान स्टेडी सेंटर में आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ सोसल साइन्स यानि यहां पर सोसल साइन्स के जो हमारे समक्ष चैप्टर आया है पौवर्टी एजट चाइलें निर्धरनता एक चुनौती एकनौमिक्स का जो काफी महत्वपून है इसमें हम कुछ कोशनों को विस्तार पर चर्चा करेंगे और हर एक पहलू पर विचार करेंगे और यहां कुछ ही कोशन होंगे जो हिंदी इंग्रिश दोनों ही माध्यम में आपको समझाया जाएगा और यह एक्जाम विउस से जो ही कोशन रहेंगे काफी महत्वपून रहेंगे और सबसे बड़ी बात है कि यह पॉइंट व्यू पर रहेंगे तो यह आपके लिए काफी महत्वपून बन जाता है लेकिन कोशन स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूं जिसको आपको सोचना भी चाहिए विचार भी करना चाहिए और इवन अमल भी करना चाहिए वह यह है कि जब भी वेडियो देखिए पूरा देखिए क इससे यह होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँगा उसका नोडिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा और देखिए सेर का मतलब यह होता है कि आप के थुरू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए यह आप भी नहीं जानोगा इसलिए जो है आप सेर जरू है तो इसलिए आपके लिए जरूरी है कि आप सस्क्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो नहीं तो बात में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको इस चैनल प्राप्त ना हो तो इसलिए सोचना नहीं विचार नहीं करना है सस्क्राइब करके जो है अपने पास से क्या है। दो सिर्कष़ थनली ब Vai्टोब पार्शिषारी कर्सके राल Groß रिर्ज देर जिर्ट चार्ठ देर्ज गर्जरी। प्र稜र कर्से परWait लिए लिवाटी जौ早 11 CC विर्टेक्री रिजरारी कर्सें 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 कर्से इंडिखती है in human resource development that's important poverty decline is stimulate here china south asia asian colonies that's important the massive investment in human resource development the next year in the south asia country that decline has not been rapidly that's important the south asia is country that decline has not been rapidly and the depth decline is a percentage of poor the number of poor has declined from to the 470 million in 1981 to 428 million in 2001 that's important here the number of poor has been declined from 475 million to 1981 but there is a 428 million in 2001 that's important there global poverty scenario here is some shaharan's africa poverty is a fact rose from a 41 percent in an 1981 and 46 percent is a 2001 that is important is a sahara african saharan african is a poverty effect rose of 41 percent in here 1981 but is increasing 46 percent in 2000 here and in latin america the ratio of poverty is remain the same and the poverty has also deserve face in some of the former or socialist countries like russia that's important asian cao yes the same I have काफी महत पूर्ण है और है यह एकनॉमिक्स का और हमारा अगला कोशन जो आया है काफी महत पूर्ण है यहां पर कोशन साफ है कि वैश्वी गरीबी प्रदिश्टा क्या है देखिए हमने भारत के बारे में पूरी अनेलाइस किया हरे कोशन में समझने के कोशिश किया लेकिन वैशिक सतर पर भी जानना हमारे लिए काफी important रहता है क्योंकि हम गरीवी पर बात कर रहे हैं तो विश्व सतर पर गरीवी की क्या हालत है और क्या दशा है ये जानना हमारे लिए काफी रोचक रहेगा और महत्व पूर्ण रहेगा इसे अपने देश और दूसरे देशों के साथ तुलना हो जाएगा तो जो काफी महत्व रखेगा इस कोशन का कि वैश्वी गरीवी प्रदिश्टा क्या है हलाके वैश्वी गरीवी में काफी कमी आई है लेकिन इसमें बड़े छेतरी अंतर भी देखने को हमें मिला है कहते हैं बैश्वी गरीवी में काफी कमी आई है लेकिन यह नहीं कि कमी बहुत काफी बड़े है लेकिन इसमें बड़े छेतरी अंतर भी हमें साफ देखने को मिल जाता है इसमें सबसे पहली बात तो आती है कि तेजी से आर्थिक विकास और मानव संसादन विकास में बड़े पहमानों पर निवेश के पहिनाम सरूप चीन और दक्षिन पुर्वी एशिया उपनिवेशों में गरीबी में काफी किरावण आई है ये काफी महत पूर्ण बात रहेगी कि देखा जाया तो तेजी से आर्थिक विकास और मानव संसादन विकास के बड़े पहमानों के निवेश के कारण चीन और दक्षिन पुर्वी एशिया उपनिवेशों में गरीबी में काफी गिरावट आया है और ये वैश्वी गरीब प दिष्टा यहां पर उसके पर शाद दे निवेश ग्रावट उतनी से projektि नहीं रही है देखा जाये दक्षिन एशिया देख्ष़ देशों में गिरावट उतनी से नहीं हुए है गरीवी है करेबी की पर दिशन में गिरावट के बावजूद गरीवेश कि संधिया यहां दे एक में 428 मिलियन हो गई तो यहां पर देखा जाए तो गरीवी रेका में दक्षन एशिया में गिरावट जरूर आई है और यह काभी मेहत्वून बात की तरफ इशाड़ा करता है कि वेश्वी सतर पर जो गरीवी में गिरावट जरूर आई है उसके पर शाद देखे तो उप सहारा अफरीका में गरीवी वास्ता में देखा जाये तो 1981 में 40% से बर कर 2001 में 46% हो गई यानि सभी देशों में गरीवी के रेका घटी है लेकिन उप सहारा अफरीका में आज भी गरीवी रेका जो है बरकरार है और देखा जाये तो यहाँ गरीवी के रेका जो है दिन पर दिन जो है बढ़ता ही चला जा रहा है तो ये काफी संकट का समय हो सकता है उप सारा अफरीका के लिए क्योंकि वहाँ पर देखा जाए 1981 में 41% बढ़ कर 2001 में 40% हो गई तो ये वेश्वी सतर पर बहुत ही चिंता का विशाय बन सकता है आगे यदि हम बात करें तो देखा जाए तो लेटिन अमेरिका में गरीवी का अनुपात वही रहा यानि देखा जाए तो लेटिन अमेरिका में गरीवी के अनुपात में कोई अंतर हमें देखने को नहीं मिला लेटिन अमेरिका में गरीवी का अनुपाद जैसा का तैसा ही है तो ये काफी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आ सकता है देखा जाये तो रूस जैसे कुछ पुर्व और समाजवाज देशों में भी गरीवी फिर से उभर आई है तो देखा जाये तो गरीवी आने वाला समय में और भी बरहेगी क्योंकि देखा जाये तो रूस लेटर अमेरिका जैसे देश सब यूत पे बहुत ही अपना दिमाग फोकस कर रखे है तो यूत जो है गरीवी के उस दलदल में इनको धकलेगा जो इनका जो है उभरना कई दश्रकों तक बहुत ही मुश्किल साबित होगा क्योंकि देखा जाये तो ये लोग जो है यही सब कारणों की कारण जो गरीवी रेखा से अभी उभर नहीं पाए है भारत में गरीवी रेखा का सबसे बड़ा करण होता है यहां की राजनीतिक परनाली क्योंकि राजनीतिक परनाली में सिर्फ लोग जो है गरीवी का जो है अपने बोट के लिए ये इस्तमाल करते हैं इसे भारास से गरीवी जाना कहते हैं बहुत ही मुश्किल है क्योंकि भारास से कभी गरीवी नहीं जाएगी जिस परकार भारास से कभी कुरोना नहीं जाएगी तो ये बात काफी महत पूर्ण था और जरूरी भी था अगला कोशन जो होगा हमारे लिए काफी महत पूर्ण र किजिए अभी जो है इसको शेयर करने की भावना बनाई और शेयर कीजिए पहली बार मैंने चनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हो समझ में आ रहा है अच्छा लग रहा है तो जरना से बात दोसों सब्सक्राइब कर लिजिए सब्सक्राइब कीजिएगा तभी जो है दुसरे वीडियो का नोटिफिक्शन आपको मिलेगा और आप सभी वीडियो जो है समय रहते देख सकीएगा अगर सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तो आप पे नोटिफिक्शन नहीं जाएगा और आप साथ उस वीडियो से अनविक तो यह काफी आपके लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है तो सोचे नहीं विचार न कीजिए अभी तिरपान स्टेटी सेंटर को सब्सक्राइब करके बनेवाल में सेव कीजिए